हर हर महादेव सभी को। तो स्वागत है आपका आज के इस नए वीडियो के अंदर और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपके एग्ज़ाम वगैरह की तैयारी जो है सबसे अच्छी चल रही होगी। सो स्टूडेंट, ये जो क्वेश्चन है हम आज रिपीट वापस सोल्व करवाने वाले हैं। ये ऑलरेडी हम चैनल पे सोल्व करवा चुके हैं, बट इस क्वेश्चन में कुछ बच्चों का जो है क्वेरीज आई थी, कुछ क्वेश्चंस आए थे, तो मैंने सोचा कि इस पर वापस एक रिपीट वीडियो बनाता हूँ एंड आप लोगों को वो जो भी डाउट्स क्वेरीज वगैरह है वो उन उन सभी को मैं इसमें रिजोल्व कर देता हूँ। तो देखो डाउट क्या आता है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि क्वेश्चन है the next term of the AP, अपने को कुछ टाइम जो है एपीज वगैरह दी होती हैं और उस AP के अंदर कुछ टर्म जो है वो दे दी गई होती है शुरुआत की, और उसकी कुछ नेक्स्ट टर्म या या तो एक टर्म फाइंड आउट करने को बोलते हैं या उसकी अगली तीन टर्म या चार टर्म जो है वो अपने को फाइंड आउट करने को बोलते हैं। तो इसके अंदर सिंपली ये पूछा गया है कि इसकी जो नेक्स्ट टर्म है ये AP है और उसकी नेक्स्ट टर्म जो है वो क्या होगी, या फिर ऐसा पूछा जा सकता है कि नेक्स्ट थ्री टर्म्स जो है वो क्या होगी। तो ये इस टाइप के जो क्वेश्चन है वो एमसीक्यू क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं और दो मार्क्स वाले क्वेश्चंस के अंदर भी पूछे जा सकते हैं। तो मोस्टली जो है एमसीक्यूज़ के अंदर पूछे जाते हैं, तो इसको आपको एमसीक्यू के हिसाब से भी बता देता हूँ और टू मार्क्स के हिसाब से भी बता देता हूँ। ओके, तो जैसा कि AP अपने को दी गई है √6, फिर लिखा है √24, फिर लिखा है √54। अब देखो यहाँ पर आप सोचोगे कि कॉमन डिफरेंस कैसे निकालें, रूट को कैसे माइनस करें और कॉमन डिफरेंस कैसे करें, क्योंकि यहाँ पर तो माइनस हो ही नहीं पा रहा है। √24 में से √6 को कैसे माइनस करोगे? जैसे अपन को पता है कि डी जब अपन निकालते हैं तो अपन करते हैं A two minus A one, तो यहाँ पर अपने को क्या करना पड़ेगा, √24 माइनस √6, तो इसमें माइनस हो ही नहीं पाएगा। तो ये AP भी अपने को गिवन है और अपने को समझ में भी नहीं आ रहा कि माइनस कैसे करें। तो उसमें अपने को क्या करना है कि जैसे √24 है तो इसमें जो चीज़ रूट से बाहर आ सकती है उसको रूट से बाहर निकाल लेना है, और उसी तरह से √54 है उसमें से भी जो रूट से बाहर आ सकता है उसको रूट से बाहर निकाल लेना है, और √6 में से भी अगर कोई चीज़ रूट से बाहर आ रही है तो उसको रूट से बाहर निकाल लेना है। तो देखो √6 को तो अपन कुछ भी बाहर निकलेगा नहीं, तो इसको ऐसा वैसा लिख देंगे √6। फिर √24 को अपन देखो रूट में ऐसा लिख सकते हैं फोर मल्टीप्लाई सिक्स, या इसके फैक्टर्स करके अपन ऐसा लिख सकते हैं two multiply two multiply two multiply three. ठीक है, तो ये हो गया two into two four, four into two eight, eight into three twenty four. ठीक है, तो देखो इसमें टू टू का पेयर बन रहा है तो टू जो है वो बाहर आ जाएगा। उसी तरह से फिफ्टी फोर को अपन लिख सकते हैं three sorry two multiply three multiply three multiply three. तो देखो यहाँ पे यहाँ पे थ्री थ्री का पेयर बन रहा है, यहाँ पे टू टू का पेयर बन रहा है, तो यहाँ से टू बाहर निकल जाएगा, यहाँ से थ्री बाहर निकल जाएगा, तो √6 तो √6 हो जाएगा, ये हो जाएगा टू और जो बचेगा वो रूट में रह जाएगा, तो ये टू इंटू थ्री रूट में बच जाएगा, तो ये हो जाएगा सिक्स। फिर यहाँ पे थ्री इंटू थ्री थ्री बाहर आ जाएगा और यहाँ पर क्या बच जाएगा टू इंटू थ्री सिक्स, तो यहाँ पे सिक्स रूट में बच जाएगा। तो यहाँ पर देखो पहले √6, फिर टू √6, फिर थ्री √6, तो ये √6 को मैं ऐसा लिख सकता हूँ कि वन √6 भी मान सकता हूँ। ठीक है, तो अब अपन √24 को अपन लिख सकते हैं two root six minus root six. तो टू √6 में अगर मैं वन √6 को माइनस करूँगा तो यहाँ पर क्या बच जाएगा कॉमन डिफरेंस √6। ठीक है, इसी तरह से d is equal to A three minus A two भी निकाल के देख लेते हैं अपन एक बार।
तो ये हो जाएगा three root six minus two root six, तो ये बच जाएगा यहाँ पर अपने पास में √6। तो यहाँ पर भी कॉमन डिफरेंस √6, यहाँ पर भी कॉमन डिफरेंस √6। तो ये AP तो है, ये तो अपने को गिवन था। अब देखो यहाँ पे फर्स्ट टर्म दी है, सेकंड टर्म दी है, थर्ड टर्म दी है, तो अपने को निकालनी है ए फोर्थ टर्म, ठीक है, ए फोर्थ टर्म निकालनी है। तो यहाँ पे डी जो है वो अपने पास में कितना आया, √6 आया। तो जो लास्ट टर्म है मीन्स थर्ड टर्म जो है, या तो उसके अंदर अपन √6 ऐड कर दे तो उसकी नेक्स्ट टर्म आ जाएगी, ठीक है, या फिर अपन क्या कर सकते हैं, फॉर्मूला से फाइंड आउट कर सकते हैं, जो कि क्या होता है A N is equal to A plus N minus one multiply D, ये फॉर्मूला से भी कर सकते हैं, या फिर अपन डायरेक्ट इसमें भी ऐड कर सकते हैं लास्ट टर्म के अंदर भी। तो पहले अपन फॉर्मूला से कर लेते हैं, फिर लास्ट टर्म के हिसाब से बता देंगे, ठीक है। तो A four is equal to हो जाएगा A plus four minus one multiply D, तो ये हो जाएगा ए प्लस थ्री डी। तो ए का वैल्यू क्या है यहाँ पे √6, क्योंकि फर्स्ट टर्म √6 है, प्लस थ्री डी, तो डी क्या है यहाँ पे √6, तो ये हो जाएगा थ्री √6। तो वन √6 और थ्री √6 हो जाएगा फोर √6, ठीक है। अब देखो अगर आपको ये जो है एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन में नहीं पूछा है, सिंपली आपको पूछा है, तो यहाँ तक भी आप लिख के आ जाओगे, क्योंकि आपको सिर्फ एक टर्म निकालनी नेक्स्ट टर्म, तो इतना अगर आप लिख के जाओगे तो आपको मार्क्स मिल जाएगा। बट मान लो एमसीक्यू आपको दिया गया है और एमसीक्यू के अंदर आपको ये जो आंसर है फोर √6 है, आपको ऑप्शंस में नहीं दिया, तो आप वहाँ पे कंफ्यूज हो जाओगे कि यहाँ पर तो ये तो ऑप्शन में है ही नहीं, तो क्या करें। तो यहाँ पे क्या करना है, ये जो फोर √6 जो फोर जो है वो रूट से बाहर है, इसको रूट में चले ले, कर देना है। तो यहाँ पे फोर जो है अपने को पता है कि जब भी अपन किसी नंबर को रूट से बाहर निकालते हैं तो उसका जब पेयर बनता है तभी अपन बाहर निकालते हैं। जैसे कि यहाँ पे अपन ने क्या था two multiply two multiply three, ठीक है, या फिर अपन ने क्या था two multiply two multiply six, ठीक है। तो यहाँ पे टू टू का पेयर बन रहा था तो इसको बाहर निकाल दिया अपन ने टू को। तो जब ये वापस फोर अंदर जाएगा रूट में तो इसका पेयर बन जाएगा। तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं, बाहर है बी फोर, तो फोर को जब रूट में भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, ये पेयर बन जाएगा। तो four multiply four multiply six, क्योंकि सिक्स पहले से था, तो four into four sixteen, so sixteen multiply six हो जाएगा नाइन्टी सिक्स, तो ये हो जाएगा अंडर रूट नाइन्टी सिक्स। अब आप चेक करोगे कि अंडर रूट नाइन्टी सिक्स जो है वो ऑप्शन में रहेगा, तो जो भी अंडर रूट नाइन्टी सिक्स वाला ऑप्शन रहेगा वो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो एमसीक्यू के अंदर जब भी आप सॉल्व करोगे तो आपको डायरेक्टली आंसर नहीं दिया होगा, वहाँ पे घुमा फिरा के दिया होगा, ठीक है। कभी भी आपको ये वाला आंसर नहीं दिया होगा, वहाँ पर ये आंसर को आपको इसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, या फिर अगर ये आंसर आया आपका तो हो सकता है आपको इस वाले में कन्वर्ट करना पड़े, ठीक है। तो आपको ऑप्शंस के अकॉर्डिंग चलना है कि आपका आंसर क्या आया है, बट फाइनल आंसर कैसे वहाँ पे फाइंड आउट किया गया है उसके हिसाब से आपको चलना है, ठीक है। तो ये तो हो गया अपने पास में कि सिर्फ आपको एक टर्म फाइंड आउट करनी है, फॉर्मूला से आपने फाइंड आउट कर ली। अब अपन मान लो अगर आपको AP की थ्री टर्म्स दिए, उसकी नेक्स्ट टर्म आपको फाइंड आउट करनी है, तब क्या करना है, जैसे कि AP आपको दी, दी गई थी √6, ठीक है, √24, √54। फिर आपने इसको AP में कन्वर्ट किया, इसको रूट को बाहर निकाला तो यहाँ पर AP अपने पास में हो गया √6, 2 √6, 3 √6। तो अब अपने को नेक्स्ट टर्म जो है वो फाइंड आउट करनी थी। नेक्स्ट टर्म सिर्फ एक टर्म फाइंड आउट करनी थी। उस केस के अंदर आपको क्या करना है, जो लास्ट वाली टर्म है उसके अंदर आपको ऐड कर देना है कॉमन डिफरेंस। और कॉमन डिफरेंस कितना था अपने पास में, √6। तो ये जाएगा 3 √6 प्लस √6, तो root three root six plus root six कितना हो जाएगा, 4 √6। और इसको फिर अपन कन्वर्ट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, 4 multiply 4 multiply 6 is equal to under root ninety six. तो ये हो गया इसका आंसर। अब मान लो आपको कि अगली नेक्स्ट थ्री टर्म्स अगर आपको फाइंड आउट करने का बोल दे तब क्या करना है, नेक्स्ट थ्री टर्म्स, ठीक है, आपको AP की कुछ जो टर्म्स हैं वो आपको दे दी। मीन्स मान लो सपोज इसके अंदर आपको शुरुआत के तीन टर्म्स आपको फाइंड आउट करने को, सॉरी फाइंड आउट पहले से ऑलरेडी दी हुई है और अगली तीन टर्म्स जो है वो फाइंड आउट करनी है। तो ये हो गई ए वन, ये हो गई ए टू, ये हो गई ए थ्री, तो ये हो जाएगी ए फोर, ये हो जाएगी ए फाइव और ये हो जाएगी ए सिक्स। तो उस केस में क्या करना है, ए फोर का फॉर्मूला लगा दो, ठीक है, ए फाइव का फॉर्मूला लगा दो, ठीक है, ए सिक्स का फॉर्मूला लगा दो, ये आ जाएगी आपके पास में। तो फॉर्मूला से भी कर सकते हो और फॉर्मूला से नहीं करना चाहो तो आप ए फोर फाइंड आउट करने के लिए क्या करोगे, ए थ्री प्लस डी कर दोगे, फिर ए, ए फोर आ जाएगी, फिर ए फोर आ जाएगी तो फिर ए फाइव निकाल लो आप ए फोर प्लस डी से। फिर आपके पास में ए फाइव आ गया तो ए सिक्स निकालने के लिए क्या करोगे, ए फाइव प्लस डी, ठीक है। तो इस तरह से आपके पास में नेक्स्ट थ्री टर्म्स भी आ जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको जो आज का जो कॉन्सेप्ट है, ये क्वेश्चन आपको सिर्फ एक या दो मार्क्स का आता है। अगर एमसीक्यू आया तो एक मार्क्स का आएगा और अगर ये, अ, सॉल्व करने के लिए आया तो ये दो मार्क्स का भी आ सकता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। फिर भी कोई डाउट क्वेरी वगैरह हो तो प्लीज़ कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। एंड इसी तरह सबकी तैयारी जो है वो करते रहिए। कोई भी क्वेरीज हो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर पूछें। आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर, सोशल मीडिया सभी कुछ शेयर किया गया है ऑलरेडी, तो आप हमें कॉन्टेक्ट करके वहाँ से पूछ सकते हो जो भी डाउट आपको नजर आए। तो आज के लिए बस इतना ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो का। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much, Har Har Mahadev.